एसी और वीडियोज देखने के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें बहुत शुक्रिया बिस्मिल्ला अर्वाह्मार अर्वाहीम अच्छा देखें CIT के अंदर बेसिक थी हमारी बेसिक में आपका कम्टीट हो गया था में स्पेंड फिर नोटपेट, वर्टपेट भी कम्टीट हुआ था डेस्टोप के राइट लिक ओप्षिंस भी और फिर टाजबार के राइट लिक ओप्षिंस भी कम्टीट हो गए ठीक है यह बेसिक का टॉपिक जो अपना CIT कोर्स के अवाले से था बेसिक का यह टॉपिक यहां तक कम्टीट हुआ अब टॉपिक टू में आ जाता है MS Office MS Office का जो हम वर्जन पढ़ेंगे 2016 का वर्जन पढ़ेंगे यानि कि 2016 का वर्जन तो इसमें हम सिखेंगे सबसे पहले MS Word MS MS क्या है MS Microsoft Company का नाम है Microsoft Company किस चीज़ की है Software Create करने वाली Company है ठीक है और Microsoft की Short Form क्या है MS अब आए MS Office का जो इंट्रोडेक्शन है प्रॉपर्टी के से समझते हैं यह देख रहे हैं MS Word Classes और इस तरीके से इंट्रोडेक्शन की पहली किलास ओपन करते हैं यह लिखावारा Word Office Word यह MS Office अगर आपके PC में इस्ट्रोड क्यावा होगा तो यह Word Open होगा वरना तो नहीं होगा ठीक है तो इस तरीके से इस्ट्रोडेशन का तरीका अगर आपको नहीं पता तो बता दिया जाएगा इंशाला बाकी यह जब Open करते हैं तो यह Close का उप्शन आता है इसे Close कर दिया करें यह एक Message आ रहा होते हैं आप Close कर दिया करें ठीक है अब आएँ दरा इसका Introduction जो है इस बारे में हम समझते हैं क्या है यह तो MS Office 2016 का वर्जन है इसमें हम जो पहले वर्जन यूज करते थे और जो अब यूज कर रहे हैं वो कौन कौन से हैं का जा रहा है MS Office Previews वर्जन Previews के माइने पहले के जो वर्जन से कौन कौन से है 95, 97, 2000, XP वर्जन, 2002, 3, 4, 6, 7, 9, 10 का वर्जन ठीक है फिर 13 का वर्जन भी आया और जो हम सीख रहे हैं वो है संदोदा 16 यानि के 16 का वर्जन 2016 का वर्जन हम सीख रहे हैं ठीक है अब कोई शक्स आप से पूछे है कोई भी परसन आप से स्वाल करे के सेर ये वर्जन क्या होता है तो इसको शोट फोर्म में यू के सकते हैं के वर्जन के बाइन होते हैं मोडल ठीक है मोडल फोर एक्जेंपल कोई गाड़ी लेते हैं तो संदोजा 15 का 16 का 17 अठारा का मोडल होता है तो इस तरीके से अगर ये सोफ्टर की बात की या है तो ये मोडल की वर्ड की जगा वर्ड यूस करते हैं वर्जन ठीक है इस तरीके से MS Office 2016 का जो वर्जन है हमारे पास इसके अंदर हम सीख रहे हैं MS Word और MS Excel, MS PowerPoint MS Word अगर एक गेंटे की क्लास के वाले से अगर हम सीखें MS Word को सीखने में हमारा तकरीबन डेड़ महीने का टाइम लग जाता है बहुत जादा डिपली हम इसको सीखेंगे इंशायला पिर एकसल का एक मेने का टाइम लगता है पावर पॉइंट 15 दिन के अंदर वाइड अप हो जाता है तो ये पूरा टॉपिक MS Office का किलाता है इसे MS Office का कोर्स भी का जाता है इसे MS Office का सॉफटर भी कहा जाता है MS Office PC में इस्टॉल होना चाहिए आपके पास और रन के कमाण में आएंगे हम और टाइप कर देंगे विन वर्ड इसके कमाण होती है विन वर्ड plan टाइप करके वर्ड ओपन होगा या स्टार्ड पर आकर सर्ट पर जान के टाइप कर देंगे word तो इंटर कर देंगे जब भी open होगा मैं open करके भी end में बताऊंगा आपको लेकिन पहले इसका introduction सौचते है software name क्या है MS word MS के माने क्या है Microsoft company का नाम में और इसकी short form में MS ठीक है, software file name क्या है document यूसकी file बनती है, document के नाम से बनती है, ठीक है जिससे पेचान करते हैंगा यह word की file है, अब देखें उपर नाम आ रहा है introduction of MS word यह जहां arrow आ रहा होता है आप वीडियो के अंदर भी और यहां screen पर भी ठीक है introduction of MS word लिखा भा रहा है, क्योंकि इस file का नाम हमें इस नाम से safe किया वा है अगर हम control and keyboard से control and press करेंगे new file लेने के लिए control and press करने से new file आएगी तो उपर नाम क्या रहा है, document आ गया नाम document 1, अब new file लेंगे एक और, तो यह new file आ जाएगी document 2, document 3 again again new files के name आते जाएगे लेकिन, इस तरीके थे जब हम software के कोई new file open करते हैं software उसको एक अपना नाम document के नाम से दे देता है document 1, 2, 3, 4 again again ठीक है, और file extension अच्छा जब उस file को किसी नाम से save करेंगे पर document के name की जगा वो name आएगा जिस नाम से आपने save किया होगा ठीक है, और file extension short form क्या है, इसकी dot d o c document की short form है dot d o c और x के माना होते है xp, document for office xp कहलाता है, ठीक है का जा रहा है this software is used for advanced text editing इस software को use किया जाता है advanced text की editing के लिए advanced text editing से मुराद delete करना, add करना, color change करना size कमणादा करना, bulletiling underline बगरा करना font के style change करना इस सारा editing के काम में आ जाता है ठीक है, और का जा रहा है we can make application, letter, cv, memo, chart, table, etc इसके अंदर हम बना सकते है make के माने बनाना, बना सकते है हम application भी type कर सकते है letter भी, cv, cv कहते है circle बिटा है, इससे दुसरे लफ़ों में resume का जाता है जिसमें अपना bio data दिखा जाता है आगे इसके assignments आएंगे, इसके बारे में आपको detail से समझा जाएगा, बताया जाएगा और इसके से memo, का जाते है memo random को यह किसी फाइल होती है कि इसके अंदर बाकी फाइस की detail वगरा type करके हम किसी को print करके देते है ठीक है, चार्ट किसी भी topic से related chart बनाना हो इसके बनेगा, यह जब आगे topic आएगा, यह जब आगे topic आएगा, इस पर हम discuss करेंगे, डिटेल के साथ, ठीक है तो यह इस तरह की working आप आसानी से advanced तरीके से, जितनी advanced working करनी हो office working के अवाले से, MS Word में आसानी से कर सकते हैं, किलियर है आदक यह, टाइटल बार जो उपर गए रिया है, यहां पर फाइल का नेम आता है, प्लस, सौफटर नेम क्या है, जो सौफटर का नाम में वर्ड, वो भी आमें दिख रहा है, ठीक है, फाइल का नेम भी दिख रहा है क्विक एक्सेस टूल बार, माउस ले जाने पर यह लिखावा रहा है, कस्टुमाइस, क्विक एक्सेस टूल बार, कहां, यह कोने में देख रहे हैं, इस पॉइंट पर क्लिक करेंगे, लिखावा रहा है, किस चिस के लिए होता है, क्विक एक्सेस टूल बार, यानि के यहा एड होती जाएंगी और उस पर क्लिक करके इस उप्शन का असानी से यूटिलाइज कर सकते हैं ठीक है ओफिस बटन रेगुलर रुटीन ओप्शनस रेगुलर रुटीन के मताबिक ये बटन आ रहा होता है किलाता है ओफिस बटन ये फाइल मेन्यू आ रहा है इसे ओफिस क्लिक किया ये नियू फाइल ओपन हो गई ठीक है इस तरीके से यहां पर जाकर कोई काम भी करना जा रहा है फाइल पर आएं सेफ पर क्लिक करें सेफ करना चाहते हैं सेफ पर क्लिक करें कहां सेफ करनी है फाइल आ जाते हैं ये फाइल डेक्स्टोप पर सेफ करना चाह रहा duplicate कहां हम चाहते हैं बनानी है इसके desktop पर किसके नाम समझाते हैं ताहिर अली के नाम से और save पर click कर देंगे उपर नाम आजागा ताहिर अली file वही है लेकिन दो नाम दोनों नेम से अबने उसको लगलग file को save कर दिया ठीक है अब close पर click करेंगे इस close के option पर click करेंगे जी उपर की file वह close हो जाएगी अब ये file ये fale close फे ख़ख़ए ये file झाली के नाम से इस नाम पर click करके open कर दें गे ये file open हो जाएगी clear है याँ दगे ये तरीका कार था control, if or press करेंगे जी उपर की file ले वह close हो जाएगे ये तरीका करता आगे का जा रहा है ribbon, formatting bar, standard toolbar भी कहा जाता है ये जो area आ रहा है, इस पूरे area का नाम ribbon bar formatting bar, standard toolbar भी कहा जाता है ruler केते हैं scale को, ये scale आ रहा है inches में इसका size आ रहा है पड़ा का वर्ट पेड़ के अंदर भी ये एक नमबर से, दूसरे नमबर के दर्म्यान का gap फासला, inch के size के मताबिक आ रहा होता है ठीके, इसे scale का आ जाता है, inches में इसका gap यानि के फासला आ रहा होता है text area, where we ride, या हम क्या करते है कुछ लिखते हैं, किलाता है ये text area non-text area, यह हम कुछ लिख नहीं सकते ये किलाता है, खाली area non-text area इसे margins भी कहा जाता है clear रहा है, इस तरीके से ये खाली area आ रहा है, left में, top में, right और bottom में, ये तरीका का रहा है इस तरीके से scroll bar vertical and horizontal ये vertical ये अप और डाउं मूव कर सकते हैं आप और डाउं मूव करके देखना है यह देख सकते हैं और horizontal जब कंट्रोल से जूम अड़ा लेंगे यह बढ़े आएगा लेफ्ट और राइड मूव करके देखना है यह लेफ्ट और राइड भी मूव करके आसानी से देख सकते हैं बडाएड करिया रहा जाए इस तरीके इस्टर चा जारा रहा को साथ स्टरॉफ यह बढ़ेगा सेगन लास पाटई कर लाती है स्टर्ट तास बार कर देख लेघा यह है रहा है करें गर सर भी करसर किलाता हैju ठीक है तो याद रखना जिस लाइन पैमारा करसर होगा UFS establ का लाइन का है 25 अब कौन से लान पर कर्सर है हमारा 16 देख रहे हैं टोटल पे जिसकी तादाद अगर यह डिटेल यहां ना आ रही हो स्टेडल्स बार के उपर राइट किलिक करेंगे चेकड़ा देंगे यहां से जिस चीज़ के उपर से जिसे पही नमर से चेकड़ा दिया पही नमर की डिटेल गाएट चेक लगा देंगे वापस आ जागी इस तरीके से हर चीज़ की डिटेल को लाने हटाने के लिए तरीका कर यही था यह थी स्टेडल्स बार जो का इंफरमेशन देती है पही लियाउट नर्मा जो यूज़ करते हैं पही सामने आ रहे पही लियाउट जूम कम करने से पेज का टेक्स का दोनों का जूम कम हो रहा है बढ़ाने से पेज का जूम बढ़ेगा तो यह पईल यूट की ऐeger ही खास पेचान थी वियू जो हम देखते हैं नरॉर्बली होता है print में कैसा आएगा जैसा यहां दिख रहा है same 100% इस साइस के मताबिक print में भी दिखेगा ruler ये ruler का जा रहा है check चेक लगाने पर आएगा ruler ये है ruler ये कां से कैसे आएगा view menu पर चले याएगा और यहां पर चेक लगा भाएगा तो ये रूलर आ रहा था, रूलर से चेकर आ देंगे, गाइब हो जाएगा, वियू मेन्यू पर आने के बाद रूलर पर चेकर लगा देंगे, वापस आ जाएगा, शो हो जाएगा, इसमें एक फॉर्मूला है, इसी गल टू, आरे एंडी रेंड, ये फॉर्मूला कैसे जाता हूँ, यहां तक कुछ पूछना है, अब देखें, इस सॉफ्टर को क्लोस कर रहा हूँ, आपके आसानी के लिए, अब स्टार्ट पर आएंगे, इस सॉफ्टर को उपन करने का तरीका कर बता रहा हूँ, यहां पर आकर अगर हम टाइप कर लेते हैं, वर्ड, जस्ट जाता है, अब यह क्लोस का उप्शन आता है, आप क्लोस पर क्लिक कर देंगे, अब मुक्तरी फाइल आ रही है, आपने न्यू फाइल लेने के लिए बिलेंड डॉकुमेंट के इस फाइल पर डबल क्लिक कर देना है, तो यह आपकी फाइल ओपन होगी, फॉर्मूला यूस क करने का तरीका यह है कि एक्वल प्रेस करेंगे, कीबोर से एक्वल का साइन आर ए एंडी रेंड लिखके शिफ्ट नाइन, ब्रेकट ओपन कर देंगे, कितने प्रेग्राफ चाहिए हो जाते हैं, टू प्रेग्राफ आएं, शिफ्ट जिरो ब्रेकट क्लोस कर दी, और अब यह दो प्रेग्राफ टाइप कियोए और अटोमेटली आ जाएंगे, आगे दो प्रेग्राफ टाइप कियोए, अब यह प्रेग्राफ कहां से आए, कैसे आए, क्यों आए, क्या मकसद था, यह फॉर्मूला आपके गर का PC हो, आब उसमें भी हमें सॉफिस इस्टॉल कर लें का मकसद यह था, कि लिखा लिखाया, टेक्स्ट हमारे पास आ जाए, हम उसकी सेलेक्शन लेके आसानी से प्रेक्टिस कर सकें, अब मैं इसके आगे कि जो आपको समझाओंगा, तो इसका मकसद आपको सौंज में आ जाएगा, कि इस फॉर्मूला का यूज करने का मकसद क्य कि लिखा था, किलियर, आए एक बर फिर देखें, फॉर्मूला कैसे यूज होगा, एकवल प्रेस किया, आरे एंडी रेंड, शिफ्ट नाइन ब्रेक्ट ओपन, हम चाहते हैं, फॉर प्रेगराफ्स आए, शिफ्ट जीरो, ब्रेक्ट क्लोज, और अब इंटर कर देंगे, च शिफ्ट जीरो कर देंगे, ब्रेक्ट क्लोज कर देंगे, तो अब इंटर करने पर अपडेट हो जाएगा, इसका आंसर यानि एक प्रेगराफ आजाएगा, बीस लिखेंगे, बीस आएंगे, यतने लिखेंगे, आएंगे, इसकी आखरी लिमिटे चेक कर लेना, कि कितने प पेश्चा को उपर लिखा वाओ, लेकिन इस फॉर्मूला से पहले कुछ लिखा वाना हो, और इसके दरम्यान कहीं भी स्पेस आपने ना दिया हो, कंटीनियो लिखते आएंगे, जैसे के एक वाल आर एंडी रेंड ब्रेक्ट आपन क्लोज, और दरम्यान में हमने लिख दि हैं, किसी भी एरी के आप सेलेक्शन ले लें, यह किलाता है होम मेन्यो, होम मेन्यो के चंद एक शोटकट जो अप्शन से यहाज हम पढ़ लेते हैं, इस पॉइंट पर क्लिक करेंगे, यह सारे पॉइंट के स्टाइल आ रहे हैं, जैसे के वर्ट पेड में पढ़ा था तकर अपर इस तरह आगे, लेकिन उसे एडवांस ओप्शन आ रहे हैं, यहां पर स्टाइल आ रहे हैं, जो आपको स्टाइल अच्छा लगे, उस पर आप क्लिक कर देंगे, अपलाई हो जाएगा, कम कर देंगे, साइस कम बढ़ा देंगे, साइस बढ़ी आएगा, यहां से बढ क्लिक करें, मुक्तलिफ डिजाइन आ रहे हैं, अंडर लाइन के, जो भी आप यूज में लाना चाहें, जिस पर क्लिक करेंगे, वो स्टाइल आ जाएगा, दोबारा क्लिक करके खतम करना जाते हैं, क्लिक करके खतम भी कर सकते हैं, और क्लिक करें, क्लिक करके खतम भी कर सकत दोवारा क्लिक करें पहले की कंडिशन में आएगा सुपर स्काइप कर देंगे साइस कम होगा उपर मुफ होगा दोवारा क्लिक करेंगे पहले की कंडिशन में आजाएगा ठीक है तो ये थी आज की किलास हमारी बाकी ये जो आप्शन से ये वली डिटेल यह इंशाला नेक्स्ट किलास में हम सीखेंगे इस टॉपिक को यहां से फॉरोलाइक की सेटिंग से अपलाई करते हुए इस टॉपिक को रिवाइस करते हुए मज़िद आगे बढ़ेंगे पढ़ेंगे इंशाला उमीद है कि आज की किलास आपको समया आगई होगे फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे से आप डिसक्स कर सकते हैं ठीक है तो एक बार फिर मैंस का इस ओफिस का ये ओपन करने का वर्ड का ओपन करने का तरीका आपको समझा देता हूँ स्टार्ट पर आएंगे यहां जाकर वर्ड लिख देंगे और इंटर कर देंगे वर्ड ओपन हो जाएगा और यह क्लोस का उप्शन आ रहा है क्लोस कर देंगे बलेंग डॉकुमेंट पर डबल क्लिक करेंगे यह ओपन हो जाएगा फाइल उपन क्लोज करने हों फाइल मनु वगर आएगे यहां पर तोजrows रखें फाइल मन्य वड़ी रेंगे यहां पर कां पर आया था यहां फाइल पर आए नियू उपन सेफ पर क्लिक करके डूबलीकट प्लीक करके क्रीज़ का deben विनडो never R का button ट्रेस करेंगे अभी आगे run की command इस run की command में यहाँ वर्ड टाइप नहीं करना है यहाँ टाइप करना है win word win word टाइप करेंगे मैं इस word को open करने के लिए अब ok करेंगे तो यहाँ से word open हो जाएगा दिख रहेंगे यह दोनों तरीके थे open करने के में आपको समझा दिये close पे क्लिक करेंगे और यहां से open कर लेंगे यह open हो जाएगा ठीक है बाकी रही बात यह software इसे करते हैं वो भी इंशाला मैं आपके आसानी के लिए उसकी video record कर गए आपको बता दूँगा उसमें तरिका कर समझा दूँगा concept क्लियर हो जाएगा यहां close के sign पे क्लिक करेंगे से आप close भी कर सकते हैं